नमस्का फेंड्स मैं हूँ आपका मित्र आपका सकापका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दे कभी नंदन करता हूँ वास्तु की बार कमल नंदलाल के साथ इसरब आपके सादो तक इसले एक मंच, जो आपके जिवन को सरल, सुगम और सफल बिनाने का प्रियास निरन तर जारी रखे वह यह प्रियास आगे रंगों का ही है चमतकार और रंग ही मचाते हैं खलवली आपके जिवन दूप में काले कपड़े पहन कर निकल जाएए देखे क्या हालत होती है किसी सांड के सामने लाल कपड़े पहन लीजे देखे क्या हालत होता है रंग बहुत मैटर करता है जो लोग लूनियसी का शिकार होते हैं पागल्पन का शिकार होते हैं उन्हें सफेद कपड़े पहनना मना होता है सफेद के साथ में उनका सैकोलोजिकल बैलिंस सब्सक्राइप हो जाता है आप कितना महत्व रखने हैं हमारे जीवन, लोग कहते हैं शनी की महा-दशा में राहु की महा-दशा में काले नीले भूरे अरह कपडे ना पहने हैं आप बहुत सारे एस्ट्रोलेजिसे मिलिए वह आपको वह लेंगे काले रंगे, नीले रंगे, भूले रंगे और हरे रंगे कपड़े ना पहने बुद्ध जब बार्वे भाव में होता है को निली में तो लोग क्या बूलते हैं हरे रंग का स्तमाल करना छोड़ दीजिए तो शुब होता है उनके लिए, क्योंकि शुक्रमा पर अट्रक्शन देता है, और वही परी एक शामल वरन के महिला को या शामल वरन की पुरुष को जो बहुत जादा डार्क कॉमपलेक्शन का हो, आप उसे मजंटा रंग पहना दीजा, ऐसा लगेगा, कॉन्ट्रेस्ट, पिंग कलर की ट्राउजर्स पैन लेती है, यह जीन्स पैन लेती है, क्या पुरुष गुलाबी रंग की ट्राउजर्स यह जीन्स पैनते हैं, नहीं, क्योंकि वो मैस्कुलाइन है, और कलर फैमिनाइन है, क्या एक विभायता इस्तरी सफेद साड़ी पहनती है नहीं क्यों क्योंकि वो उसके अनुकूल नहीं वो लाल पीले गुलाबी मरून बजिंटा कलर के वस्तरी जादा पहनती है जो उसकी शुबता को उसके स्वभाग्यको दर्शाथा है और हम सभी कही न कही गर्मी के दिनों में पुशिश करते हैं या लाइट ग्रीन कलर के पड़े पहनने को, वो ठंडे होते हैं, और वहीं सर्दी के दिनों में हम काले को, हम भूरे को जाधा महत्वता देते हैं, या डाक ब्राउन को महत्वता देते हैं, कारण क्या, और अगर हम बिरोधा भासी चल जाएं, तो ये रंग जीवन को बना दोते हैं, चलिए रंगों के बारे में कुछ और आपको जानकारी देते हैं, रंग जीवन और जीवन तता का प्रतीक है, रंगों से प्रेम हमारी अलग मनुभावनाओं को अभिव्यक्त करता है, मानव जीवन पर जिस जगह वो बैठा है, या जिस जगह उसका घर है, उसका कारेस्थल है, ओफिस है, वहाँ पर उर्जा का बहुत गहरा प्रभाव होता है, और इस उर्जा को संतुलित करने के लिए हमें रंगों का चुनाव करना पड़ता है वेग्यानिक रूप से, किसी भी घर में ओफिस में उसके मास्टर यानि कि ग्रह स्वामी का शैनकक कारखानों, कारेलों में, दक्षण पस्चिम दिशा में जो भाग हो, वहीं दिवारों और फरनीचर आधी का रंग हलका गुलाबी अथवा निम्बू जैसा पीला हो, तो बहुत बड़िया रहता है, उसका कारण है, यहां पर राहू बहुत बुरा एफेक्ट नहीं दे पा बाला रंग लगा दिया जाए, यहां चठकिला नेला रंग कर दिया जाए, तो संबंध खराब हो जाते हैं, गुलाबी रंग को प्रेम का प्रतिक मानते हैं, यह आपसी सामंजस्य में वर्धी करता है, इस रंग के शेत्र में व्यास करने वाले जातकों की मनु कामनाएं, उनकी प्रणय क्रिया, उनका रुमैंस का शेत्र बहुत सम्रद्द हो जाता है। और उसी के बनस्पत, यहाँ पर गहरे, काले, डल कलर, जो हैं, उनका प्रियोग व्यक्ति में मनुवृतियों को प्रतिकूल बना देता है, भावनाओं को प्रतिकूल बना देता है। इसी प्रकार से उत्तर पस्चिम भवन में या उत्तर पस्चिम जो फेसिंग मकान हैं, उनमें हलके सिलेटी रंग का प्रियोग करना भावड़ेया रहता है। क्युकि यह जो है यह चन्दरमा की ठेसिंग दिशा है यहां पर पार सिल्वर यहां किसी तरीके से कुछ ऐसा कलर जो चंदरमा को रिप्रजन करता है, वाइट, हलक असा लड़ा ग्रेश की तरफ ठोड़ा सा जो चंदरमा का रंग है बहुत छुकता प्रदान करता है। इस रंग के शेत्र में वास करने वाले लोग, उनकी मनुकामनों पर धियरा प्रभाव पडता है। वास्तू के अनुसार घर का अभिवाहित कन्या या लड़के जो हैं उन्हें नौर्थ वेस्ट में रहना चाहिए और अगर किसी ओफिस में अगर उत्तर पस्चिम भाग में वाइट या सिलेटी रंग का प्रियोग किया जाए तो बहुत अच्छे रिजर्ट्स मिलते हैं यहा किसी घर के दक्षन कोने में रहते हैं वो नारंगी रंग का प्रियोग करें तो यह बहुत उच्छुत माना गया इस ही के बनस्पत यहां ब्लू कलर का प्रियोग अगर कर लिया जाए तो बहुत जादा प्रोब्लम देता है और इस रंग के प्रियोग से मन में स्पूरती र या बहुत हलके कलर अगर प्रियोग किया जाए तो जीवन में सुस्ती रहेगी आलस्य रहेगा व्यक्ति में कर्म करने की इच्छ दब जाएगी घर की पूर्व दिशा में किसी बनेवे कमरे में सफेद रंग का प्रियोग किया जाना चाहिए यहां पर उसके पॉंट्रेस्ट में टू कलर वाइट एंड मरून यह कलर रहता है इस रंग में सफेद रंग में साधगी बहुत अच्छी रहती है और शांती का प्रतिक भी रह स पूर्व दिशा में चट्कीले कलर का प्रियोग करने से मन आपका चंचल हो जाएगा बहुत जादा रेस्लेस्नेस रहने लगे और इस पूर्व दिशा में अगर किसी ओपोजेट रंका जैसे पीले का नीले का खाले रंका अगर प्रियोग आग पर दे तो लाइफ में रहने वाले आज्याकारी और आदर देने वाले बनते हैं और उनके मन में अच्छी भावने उत्पन होती है। नीला रंग जो है वो नीला काश की विशालता है। त्याग तथा अनंता का प्रतीक है। पश्चिम दिशा में रहने वाले के मन में संकुचित्या ओचे भाव उत्पन नहीं होंगे इससे और वास्तु के अनुसा नौर्थीस्ट भाग को हरे और नीले रंग के मिश्रन सरंगना चाहिए और यहां पर प्रीले रंग का प्रियोग बहुत अच्छा माना जाता है अग्मी तत्वा माना लिया इस स्तान के साथ सज्जा में पीले रंग का प्रियोग बहुत उच्छिद होता है क्योंकि ब्रहस्पती शुक्र को बैलेंस कर देता है तो प्रेंट्स प्रोग्राम को खतम करने से पहले आज का विशेश उपाए वो उपाए बास्तु का वो उपाए जो आपकी खास समस्याओं को दूर बगाए रंगों का ही प्रियोग करके आप अपने घर में आपकी लाइफ को बहतर बना सकते हैं अगर आपके जीवन में आपके जीवन साथी के साथ में कलय है अगर आपके जीवन में तहीं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है फिजिकल यां सेक्श्वल लाइफ तो आप बहुत सीधा और सिंपल काम कर सकते हैं आपको एक शहद की बोटिल लिनी है और उसके अंदर आठ कार्ने लियन है जिस हम कहते हैं रात रतूला यह पक्थर रखने है और साथ वसाथ के अंदर इसे घर की दक्षन दिशा में आपको प्लेस करना है और ठीक इसके पास में है आपको एक सिंदूर से त्रिकोन बनाना ट्रैंगल इस तरीके का ट्रैंगल जो उपर की तरफ जा रहा हूं नीचे की तरफ में उपर की तरफ जा रहा हूं सिंदूर से इस ट्रैंगल को बना दे और चोटा सा ही संदूर लगभग लगभग दो इंच पर लाइन के हिसाफ से बना ले और इसे संदूर से बनाएं और इसके बीच में काजल से क्लीम लिख दें और जो रात रतूले आपने आठ रखे हैं शहद में उसके पास में आप क्लेज कर दें सच मानिएगा दिन रात का अंतर आएगा आपकी सेक्शुल लाइफ में आपकी रोमेंटिक लाइफ में और आपका शया भाव जागरत हो नमस्कार